हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कक्षा छः विषय विज्ञान की कार्यपत्रक तेरह करेंगे। तिथि है इसकी सत्रह अगस्त 2021 और इसका उप विषय है भोजन के घटक। वर्कशीट को शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए शुरू करते हैं वर्कशीट। इस वर्कशीट में हम विटामिन और खनिज लवण के बारे में जानने वाले हैं। तो पहले हम विटामिन पढ़ते हैं। यद्यपि ये बहुत ही कम मात्रा में आवश्यक हैं, कम मात्रा में हमें विटामिन लेने चाहिए। विटामिन हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कई प्रकार के विटामिन होते हैं, ए, बी, सी, डी, ई और के। ठीक है, कौन कौन से विटामिन होते हैं? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, जो हमारे शरीर की आवश्यकता है और इनमें से प्रत्येक विभिन्न खाद्य पदार्थों में पाया जाता है और हमारे शरीर के कामकाज के लिए एक विशिष्ट भूमिका निभाता है। अब देखो, जो विटामिन्स मैंने आपको कितने सारे बताए, इनमें से हर एक विटामिन अलग-अलग खाद्य पदार्थों में हमें मिलता है और हर एक विटामिन का अपना अलग-अलग फंक्शन होता है, अलग-अलग इनकी भूमिकाएं होती हैं। तो अब हम हर विटामिन के बारे में पढ़ेंगे। पहले हम विटामिन ए के बारे में जानते हैं। इसके जो स्रोत हैं वो हैं गाजर, आम, जिगर, कॉड लीवर और ऑयल। तो जो विटामिन ए है वो हमें गाजर, आम, जिगर, कॉड लीवर और ऑयल से मिलता है। इस विटामिन ए का कार्य है आँखों, बालों एवं त्वचा के लिए उत्तम। तो विटामिन ए आँखों के लिए, बालों के लिए, त्वचा के लिए उत्तम होता है। विटामिन बी हमें यीस्ट, मांस, मछली, दूध और हरी सब्जियों से मिलता है। और विटामिन बी का कार्य है मांसपेशियों एवं तंत्रिकाओं के लिए वृद्धि के लिए। तो विटामिन बी हमें मांसपेशियों और जो हमारी तंत्रिकाएं होती हैं उनकी वृद्धि के लिए चाहिए होता है। विटामिन सी के स्रोत हैं नींबू, नारंगी, आंवला, अमरूद और टमाटर। तो विटामिन सी हमें इन सारे खाद्य पदार्थों से मिलता है और इसका कार्य है दांत और मसूड़े स्वस्थ रहते हैं, इससे रोगों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता है इसमें, यानी रोग नहीं लग सकते। तो विटामिन सी। विटामिन डी देखते हैं, ये हमें दूध, मक्खन, कॉड लिवर ऑयल, धूप के संपर्क में अगर हम रहें तो हमें विटामिन डी मिलता है। इसलिए हमसे कहा जाता है कि धूप लेनी चाहिए हमें, उससे हमें विटामिन डी मिलता है। दूध पीना चाहिए, मक्खन, ये सारी चीज़ें हमें खाती रहनी चाहिए विटामिन डी के लिए। अब विटामिन डी का कार्य क्या है देख लेते हैं। कैल्शियम का उपयोग करके हड्डियां और दांत मजबूत हो जाते हैं, ये इसका कार्य है। अब हम पढ़ेंगे खनिज लवण के बारे में। तो देखो, हमारे शरीर को बहुत ही कम मात्रा में इनकी आवश्यकता होती है। किसकी? खनिज लवण की। ये शरीर के विभिन्न भागों के निर्माण और जीवन की विभिन्न प्रक्रियाओं को पूरा करने में मदद करते हैं। तो ये जो खनिज लवण है वो शरीर के विभिन्न भागों का निर्माण करते हैं और जीवन की जो विभिन्न प्रक्रियाएं होती हैं उनको पूरा करने में खनिज लवण मदद करते हैं। वे पौधों से मिलने वाले खाद्य पदार्थ और पशुओं से मिलने वाले खाद्य पदार्थों दोनों से प्राप्त किए जा सकते हैं। पौधा मिट्टी से खनिज अवशोषित करता है, पशु पक्षी से भोजन प्राप्त करते हैं।
इसलिए पशु में मिलने वाले खाद्य पदार्थों में भी खनिज होता है। तो देखो, सिंपल सी बात है यहाँ पर कही गई है। देखो, पहले पौधा होता है, पौधा क्या करता है, खनिज लवण कहाँ से लेता है, मिट्टी से लेता है। अब पौधे में तो खनिज लवण आ गए, अब इन्हीं खनिज को जानवर खा जाएगा और जो जानवर वाले प्रोडक्ट होते हैं, जानवर वाले जो खाद्य पदार्थ होते हैं, फिर उनमें भी खनिज लवण आ जाते हैं। इस प्रकार से प्रक्रिया होती है। अब देखिए, खनिज खनिज भी कई प्रकार के होते हैं, कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन और आयोडीन। तो पहले कैल्शियम के बारे में पढ़ेंगे, इसके स्रोत हैं दूध और हरी सब्जियां। कैल्शियम का कार्य है हड्डियों एवं दांतों के निर्माण के लिए। रक्त से थक्का जमने में मदद करना, रक्त में कभी कभी थक्का जम जाता है तो उससे मदद करना, जमने में मदद करना, ठीक है। तो ये कैल्शियम का कार्य है। और फास्फोरस, फास्फोरस हमें मांस, मछली और अंडे से मिलता है और इसका कार्य है हड्डियों एवं दांतों के निर्माण के लिए। आयरन लीवर, मांस और हरी सब्जियों से मिलता है और ये शरीर में रक्त निर्माण के लिए होता है। आयोडीन हमें समुद्री खाद्य पदार्थ जैसे के लिए केकड़ा हो गया और आयोडीन युक्त नमक से हमें आयोडीन मिलता है और ये शरीर के वृद्धि के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है। तो सारी ही चीज़ें हमें, सारे खनिज और सारे विटामिन थोड़ी थोड़ी मात्रा में ले, लेते रहने चाहिए। अब आइए हम अभ्यास करें। आगे आपके प्रश्न उत्तर हैं, इनको आपको अपनी कॉपी में लिखना है। पहला प्रश्न देखो, हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने के लिए आवश्यक विटामिन का नाम बताइए। तो उत्तर आ जाएगा विटामिन डी। दूसरा प्रश्न है, विटामिन सी हमारे डैश और डैश को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। तो यहाँ आ जाएगा दांत और मसूड़े। तीसरा प्रश्न है, समुद्री भोजन में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो अभी हमने ऊपर पढ़ा, आंसर हो जाएगा आयोडीन। चौथा प्रश्न है, गाजर खाने से आपकी आंखों की रोशनी बढ़ाने में कैसे मदद मिल सकती है? इस, ये जो चौथा प्रश्न है, चौथा, पांचवा और छठवां, ये तीनों प्रश्न हम अगले पेज पर देखते हैं इनके आंसर्स, ठीक है। ये देखिए, जो प्रश्न पांचवा था, गाजर खाने से आपकी आंखों को रोशनी बढ़ने में कैसे मदद मिल सकती है, इसका उत्तर हो जाएगा गाजर में विटामिन ए पाया जाता है जो आंखों की रोशनी तेज करने में मदद करता है, ठीक है। ये उत्तर नंबर चार। प्रश्न नंबर पाँच देखिए, हमें कैल्शियम की आवश्यकता क्यों होती है? तो पहले आप क्वेश्चन लिख लेंगे, प्रश्न नंबर पाँच लिख लीजिए। अब इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है कैल्शियम हमारे दांतों और हड्डियों के विकास के लिए परम आवश्यक होती है, ठीक है। अब प्रश्न नंबर छः, यदि आप मछली, मांस और अमरूद खाते हैं तो आप इन खाद्य पदार्थों से कौन से विटामिन प्राप्त कर रहे हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, हमें मछली और मांस से विटामिन बी मिलता है और अमरूद से विटामिन सी मिलता है, ठीक है बच्चों। तो यहीं आपकी वर्कशीट हो जाती है समाप्त। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.